नमस्कार दोस्तों आप सबों का स्वागत है बिहार बोर्ण मेट्रिक परिक्षाट के लिए समाजिक विग्यान का अतिमात पुर्ण अबजेक्टिव प्रस्ण अगर आप चाहते हैं अधिक अंख नम्मर लाने के लिए तो आप इस वीडियो को अंतक ज़र दखें बिल्कुल ऐसे ही अबजेक्टि प्रस्ण पूछे जाएंगे तो पहला प्रस्ण आप देख रहे हैं कि प्रत्थम पिर्थिवी सम्मेलन कब हुआ था प्रथम पिर्थिवी सम्मेलन कब हुआ था तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका option number B बिल्कुल चाहिए 1922 इस वी में प्रथम पिर्थिवी सम्मेलन हुआ था तो चलते हैं अगले प्रश्न के और प्रश्न है आपका बिहार में बालू मिश्रित जोलोर मिटी को क्या कहते हैं तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका option number B बिल्कुल चाहिए दियारा की मिटी कहते हैं अगला प्रश्न देखिए इसमें देखिए प्रश्न है आपका नेपाल भारत की किस दिशों में अवस्तित है तो option में रहेगा आपका उत्तर दक्षिन दक्षिन पूर्व या उत्तर पूर्व इस तरह से option दिया रहेगा तो आप सभी जानते हैं कि नेपाल भारत की उत्तर दिशों में है उत्तर दिशों में है अगला प्रश्ण देखिए कराए काली मिटी का दुसरा नाम क्या है तो काली मिटी का दुसरा नाम है रेगुर मिटी अगला प्रश्ण देखते हैं अब प्रस्ण है किस देश में संग्यात्मक सासन ब्यवस्था नहीं है प्रस्ण है किस देश में संग्यात्मक सासन ब्यवस्था नहीं है तो इस प्रस्ण का उत्तर होगा आपका ओप्सन नमर B बिल्कुल सही है स्री लंका स्री लंका में सासन ब्यवस्था नहीं है प्रस्ण एक बार फिर से पढ़ते हैं किस देश में संग्यात्मक सासन विवस्था नहीं है तो कहां नहीं है स्री लंका में option number B सही है अगला प्रस्ण देखिए पंचायती राज संस्थाओं के कितने अस्तर है तो इस प्रस्ण का उत्तर होगा आपका option number B बिल्कुल सही है प्रस्ण है भारत की आर्थिक विवस्था है तो मिस्रीत है option number C बिल्कुल सही है भारत की आर्थिक विवस्था क्या है मिस्रीत अगला प्रस्ण है आपका Reserve Bank of India की अस्थापन कब हुई थी तो इस प्रस्ण का उत्तर होगा आपका option number B बिल्कुल सही है 1934 इसवी में चलते अगले प्रस्ण की ओर प्रस्ण है इनमे कौन छेत्र भुस्खलन से अधिक परवावित होता है तो इस प्रस्ण का उत्तर होगा आपका option number A बिल्कुल सही है कास्मीर और उत्राखन भुस्खलन से अधिक परवावित होता है कास्मीर और उत्राखंड अगला प्रस्न देखिए प्रस्न है कि कोसी में बार आने का क्या कारण है तो इस प्रस्न का उत्तर हो जाएगा अधिक बरसा हिमालाई की वर्फ का पिगनला यनि इन में सभी होगा इस प्रस्न का उत्तर हो जाएगा इन में सभी तो चलते हैं अगले मार्स का जन्म कहां हुआ था काल मार्स का जन्म कहां हुआ था तो इस प्रश्निक का उत्तर हो जाएगा आपका जर्मनी काल मार्स का जन्म कहां हुआ था जर्मनी में अगला प्रस्ना है आपका स्वाराज दल के अध्यक्ष कौन थे स्वाराज दल के अध्यक्ष कौन थे तो देखे, पूना समझोता कब हुआ था, पूना समझोता कब हुआ था, पूना समझोता हुआ था 1932 इस्वी में, और यांग इंडिया का संपादन के द्वारा क्या गया था, तो यांग इंडिया की अस्थापन किसने क्या है, मात्मा गौंधी ने, अगला प्रस्न देखते हैं, प्रस्ण है विश्व पढ़ियावरन दिवस कब मनाया जाता है तो यह प्रस्ण आप सभी भी जानते है उप्शन नम्मर ए यानि 5 जून को विश्व पढ़ियावरन दिवस मनाया जाता है अगला प्रस्ण है यह सभी बहुत ही महतपुर्ण है दोस्तो यह पूछे अइसा ही प्रस्ण बिल्कुल पूछे जाते हैं तो प्रस्ण है आपका काजी रंगाराष्टी ए उढ़ान किस राज्य में इस्तीत है तो इस प्रस्ण का उत्तरवागा आपका असम ऑप्शन नम्मर अगला प्रस्ण देखिए कहाराई प्रस्ण में कि सिमेंट उद्योग का कच्चा माल क्या है सिमेंट उद्योग का कच्चा माल क्या होता है तो चूना पत्थर होता है और अगला प्रस्ण देखिए जूट उत्पादन के लिए भारत में किस राज में सरवधिक मात्रा में उत पत्थर और जूट उत्पादन के लिए भारत में पस्चिम बंगाल राज्य प्रसीद है अगला प्रश्ण देखते है दोस्तों प्रस्न है नेपाल में लोगतंत्र कीपुन अस्थापना कब हुई तो इस प्रस्न का उत्तर होगा आपका उप्सन नंबर B बिल्कुल सही है दो अजार छे में अगला प्रस्न देखिए भारत की प्रमुक समाजिक समस्या क्या है तो इस प्रस्न का उत्तर हो जाएगा आपका सभी जातिवाद भासावाद संप्रदाइक बाद यानि इनमें सभी इस प्रस्न का उत्तर हो जाएगा आपका उप्सन नंबर B बिल्कुल सही है प्रस्ण है भारत में बित्याई वर्ष कहा जाता है तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका option number go बिल्कुल सई है एक अप्रेल से 31 मार्ज तक भारत में बित्य वर्ष कहा जाता है एक अप्रेल से 31 मार्ज तक option number C बिल्कुल सई है अगला प्रश्ण देखिए वेविसी करन का अर्थ है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका वेविसी करन का अर्थ है इस प्रस्ण का उत्तर होगा आपका option नमर B बेपार पूंजी तक्निकी अस्तरन सुचना प्रवाब दुवारा देश की अर्थ विवस्ता आर्थिक विवस्ता के साथ समविये अगला प्रस्ण देखते है प्रस्ण है बिहार का कौन सा छेतर बारगरस छेतर है तो उत्तरी बिहार में ज़्यादा बार आता है अगला प्रस्ण देखिए प्रस्ण है इनमे से कौन प्राकिर्तिक आवदा नहीं है इनमे से कौन प्राकिर्थिक आवदा नहीं है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा अतंगवाद अतंगवाद जो है कि प्राकिर्थिक नहीं है अगले प्रश्ण के वर चलते हैं प्रस्ण है भारतिय सम्मिधान में किया गया त्यत्तरवां सम्मिधान संसोधन किस से समंदित है तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका उप्सन नमर सी बिल्कुल सही है पंचायती राज से त्यत्तरवां सम्मिधान संसोधन समंदित है अगला प्रस्ण आपका मुस्लीम लिंग की अस्थापना किस वर्स हुई मुस्लीम लिंग की अस्थापना किस वर्स हुई तो अप्रस्ण नमर बी बिल्कुल सही है 1906 इस भी में मुस्लीम लिंग की अस्थापना हुई थी अगला प्रस्ण देखिए 1945 के रूस जपान में जो यूद हुआ था उसमें किसकी हार हुआ था तो रूस का हार हुआ था अगला प्रस्न है बाल गंगाधर तिलक और दौडरा होम रूल लिंग अंदौलन की शुरुवात की गई यहीनि बाल गंगाधर तिलक और एनी बैसेंट बाल गाधर तिलक और एनी बेसेंट द्वारा होम रूल लिंग अंदोलन की शुरुवात क्या गया था तो चलते एगले प्रश्ण क्यों प्रश्ण है निमनिकीत में कौन प्राकृतिक संसादन नहीं है निमनिकीत में कौन प्राकृतिक संसादन नहीं है वन प्राकृतिक संसादन है नदियां प्राकृतिक संसादन है खनीच प्राकृतिक संसादन है लेकिन नगर प्राकृतिक संसादन नहीं है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका उप्सन नमर C नगर अगला प्रश्ण देखिए इन में कौन राष्टिये महामार्ग सबसे लंबा है इन में कौन राष्टिये महामार्ग सबसे लंबा है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका option number A बिल्कुल सही है औन एच साथ सबसे लंबा राज्ज मार्ग है अगला प्रश्ण देख राज में है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जागा आपका करनोटक राज में है और अगला प्रश्ण है आपका कि कपास की खेती के लिए सबसे उप्युक्त मिठी कौन सा होता है तो कपास की खेती के लिए मिठी काली मिठी काली मिद्दा होता है कपास की खेती के लिए काली मि के अधिकार अंदोलन की सुरुवात किस राज से हुई सुचना के अधिकार अंदोलन की सुरुवात किस राज से हुई तो आप सभी जनते हैं कि सुचना का अधिकार अंदोलन कनुन कब लागू हुआ है 2005 में लागू हुआ है और यह किस राज से सुरुवा था राजस्थान से उप्सन नमबर A सुचन के अधिकार अंदोलन की शुरुवात किस राच से हुआ था राजस्थान से अगला प्रस्न है बहुजण समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे तो इस प्रस्न का उत्तर हो जागा आपका उप्सन नमबर B गयर संस्थागत प्रदावन करने वाली सबसे लोगपिडियाई साधन है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका आप्सन नमबर खो यानि B बिल्कुल सही है महाजन होगा इसका अंसर क्या हो जाएगा महाजन होगा अगला प्रश्ण देखिए प्रश्ण है सुखा किस प्रकार की आपदा है सुखा किस प्रकार की आपदा है तो इस प्रश्ण का उत्तर होगा आपका आप्सन नमबर ए बिल्कुल सही है प्राकिर्तिक आपदा है अगला प्रश्ण देखिए नीम लिखीत में कौन प्राकृतिक आपदा है तो ये हो जाएगा आपका भूकम आग लगाना मौनविय है बंबिस्पूट मौनविय है रसायनिक दुरगतना ये भी मौनविय आपदा है लेकिन भूकम प्राकृतिक आपदा है चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर प्रस्ण है सविने अवग्या अंदवलन की शुरुवात कव और कहां हुई तो इस प्रस्ण का उत्तर होगा आपका आपसर नमर सी बिल्कुल चाहिए सविने अवग्या अंदवलन 1930 में डंडी में हुआ था अगला प्रस्ण देखिए रक्त और लोह की नीति अवलवन किसने क्या था तो इस प्रस्ण का उत्तर होगा आपका आपसर नमर सी बिल्कुल चाहिए विस मार्क ने क्या था अगला प्रस्ण देखिए कहा रहा है प्रस्ण है कि अंतराष्टिय सरमिक संग की अस्थापना कब हुआ था तो ये हुआ था आपका 1919 में अंतराष्टिय सरमिक मतलब मजदूर होता है तो अंतराष्टिय मजदूर संग की अस्थापना 1919 इसवी में हुआ था और महत्मा गुंधी ने भारत में खिलापत अंदलों का नेता क्या था प्रस्ण पुछा जाएगा कि खिलापत अंदलों का नेता कूँ थे किस राज में खनिश तेल का विशाल भंडार इश्तिता आपके सामने option है option दोस्तो इसे आप मन लेज़ेगा A, इसे मन लेज़ेगा B, इसे मन लेज़ेगा C और इसे मन लेज़ेगा D, तो इस प्रश्ण का उत्तर क्या होगा अगर आप पहले से जान रहे हैं तो comment में दिजिए, तो देखिए असम, option नमर A, बिल्कुल सही है, कि इस राज में खनीश देल का विसाल बंडा रिस्तित होता है तो असम में होता है, option नमर A, बिल्कुल सही है, अगला प्रस्ण है आपका, प्रस्ण है कि भारत के किन अस्थानों पर पहला परमानु उर्जा के अंदर अस्थापित किया गया था भारत के किन अस्थानों पर परमानु उर्जा के अंदर अस्थापित किया गया था तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका तारापूर, भारत के किन अस्थानों पर पहला परमानु उर्जा के साफित क्या गया था तारापूर optionhmen Farm Ambien, सई है अगला प्रस्न है कौन सा उरजा स्रोत ओ नवी कर निया है कौन सा उरचा ओ नवी कर निया है तो इस प्रशनिक का उत्तर आप सबका हो जाएगा कोईला option नमर C, बिल्कुल सही है, कोईला जो है, ओ नवी करनिय उर्जा है, अगला प्रस्न देखिए, प्रस्न है आपका, प्रार्थमिक उर्जा का उधारन नहीं है, प्रार्थमिक उर्जा का उधारन नहीं है, तो इस प्रस्न का उत्तर हो जाएगा आपका उप्सन नमर B, बिद्ध आगला प्रासन है उर्जाका गैर प्रार्मिक श्रोत है इस प्रश्निकका उत्तर हो जाएगा आपका आपका आप डी सोर उर्जा, उर्जाका गैर का निर्मान हुआ था गोड़मानों समू के कोईले का निर्मान हुआ था इस प्रश्ण का उत्तर जागा आपका 20 करोर वर्ज पूर्व ओप्सन नमर ए बिल्कुल सही है अगला प्रस्ण है भारत में कोईले का सरप्रमुक उत्पादक राज है भारत में कोईले का सरवत्तम उ कुन्सा है सर्व से कीले का प्रकार का उनचा होता है तो देखिए, अंथ्र साइट अगला나म्पर प्रश्ण है मुंबाई हाई क्यों परसीद है तो इस प्रसश्री का उत्तर हो जाएगा, आपका option number C भिल्कुल से खनीज तेल ही तू मुंबाई हाई क्यों परसीद है खनीज तेल ही तू अगला प्रसद है भारत का परथम तेल सोद कारखनों कहां इस्तित है भारत का परथम तेल सोद कारखनों कहां इस्तित है तो इस प्रशन का उत्तर हो जाएगा आपका ओप्सन नमबर इस प्रशन का उत्तर हो जाएगा आपका दिग वोई का हो जाएगा दिग वोई ओप्षन नमबर C बिल्कुल सही है भारत का प्रथम तेल सोद कारखानों का इस तित है दिग वोई अगला प्रशन है प्राकिरती गैस की स्खनीज के साथ पाया जाता है प्राकिर्तिक गैस की स्खनीच के साथ पाया जाता है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका उप्सन नमबर बिल्कुल सही है पेट्रोलियम प्राकिर्तिक गैस की स्खनीच के साथ पाया जाता है पेट्रोलियम के साथ अगला प्रस्ण है भाक्रा नंगल प्रियोजना किस नदी पर अवस्तित है तो इस प्रश्ण का आपका उत्तर हो जाएगा उप्सन नमबर C बिल्कुल सही है 17 नदी पर अगला प्रस्ण है दक्षीन भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका तुख भद्रवा उप्सन नमबर A बिल्कुल सही है तुख भद्रा अगला है ताप विद्धूत के अंद्र का उधारन है तो इस प्रश्ण का दुद्ध के अंद्र का उधारन क्या है बरवनी अगला प्रस्ण है यूरेनियम का प्रमुक उत्तपादक अस्थल है यूरेनियम का प्रमुक दोस्तों इस प्रश्ण को बहुत अच्छे से याद रखे क्योंकि बहुत बार पूछे गये हैं और यह भीवियाई है यूरेनि में अप्सान नमर ए बिल्कुल से तारापुड में अब देखे दोस्तों आपका आगया यहां पर जार्खन राज के प्रमुख कोईले उत्पादक छेत्र का नाम बताईए यह नाम अंकित किजिए यह लिखिए फ्रस्ण को एक बार पढ़िए दोस्तों फिर से जार्खन राज के प्रमुख कोईले उत्पादक छेत्र का नाम अंकित किजिए यह लिखिए तो देखिए उत्तर में लिखिएगा जार्खन राज के प्रमुख कोईले छेत्र निम्द लिखित है तो पहना लिखिएगा जार्या बोकारो गिरादी कर्णपूरा रामगर दोस् उत्पादक छेत्र का नम अंकित करें या लिखें तो आप लिखेंगा जार्या बोकारो गिराधी कर्णपूरा रामगर यह पहुंच वह गया आपका प्रमुख उत्पादक छेत्र जो कि जारकन में कोईला उत्पादम होता है और देखें यहां पर कोईले के भिमीनी परकारो के नम लिखिये तो देखिए इस तरह से उत्तर मिं लखिएगा कोईले के 4 प्रकार प्रकार है इस तरह से लिख दिजागा उसके ऐगए एक नम्मर दिजेगा यह तो पहला हो जाएगा आपका एंत्रा साइट दूसरा जाएगा बीटुमस कोईला और तिसरा जगा लिगनाइट और चवथा जगा पीट कोईला तो इस तरह से चारो आपका है यह आपका दो या तिन नमर से पूछ जाएगा अगला देखिए पेट्रोलियाम से कीन कीन बस्तवों का निर्मान होता है प्रस्ण पूछेगा कि पेट्रोलियाम से कीन कीन बस्तवों का निर्मान होता है तो आप लिखेगा उतर में पेट्रोलियाम से निर्मित होने वाली बस्तवों नीम्न है उसके बाद यहां से नमबर देकर के लिखेगा गैसोलिन, डीजल, किरासन तेल, सनहक, ग्रिस, पेटरोल, कृत्मरेशा, कितना सक एवं अन्य दवाईया, कितना सक एवं अन्य दवाईया, शाबून, पलास्टिक आदि, तो दोस्तों ये वीडियो बहुत थी, बहुत महत्पुर्ण है, और आप अपने दोस्तों में सेयर करे लाइक करें, कोमेंट करें, और हाँ, अभी तरक चैनल को सब्सक्राइब ने, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जै जै भारत